हेलो फ्रेंड, क्रिप्टोग्राफिय और नेटवर्क शिक्योटी के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एडवांस इंक्रिप्शन इस्टेंडर्ड के बारे में जिसको आप सौर्ट फॉर्म में AES एल्गोरिफम के नाम से जानते हैं जो कि exam point of view से बहुत ही important topic है उसके बाद हम discuss करेंगे history के बारे में उसके उसके बाद हम discuss करेंगे कि characteristic क्या होता AES algorithm का उसके बाद हम देखेंगे कि advantage और disadvantage क्या होता है उसके बाद हम देखेंगे कि आखिर AES algorithm का हम कहां पी use करते यानि application आप AES algorithm और वीडियो के last में हम discuss करने वाले है difference between AES and DES जो कि important question हो सकता आपके exam के लिए तो हम देखेंगे advanced encryption standard और data encryption standard के बीच में क्या major difference है वीडियो को last तक जरूर देखेगा और हाँ अगर अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe कर लिजे अगर आप इस course की ppt को या फिर pdf notes को download करना चाहते हैं तो description में link है आप वहां से जाके download कर सकते हैं तो अगर हम बात करें AES algorithm के बारे में कि क्या होता है AES algorithm जो AES है stand for advanced encryption standard होता है और यह किस पे काम करता है symmetric encryption algorithm पे काम करता है अब अगर हम बात करें कि symmetric encryption algorithm होता क्या है तो symmetric encryption algorithm क्या होता है कि जब कोई sender ने किसी receiver को कोई message भेजता हुआ या इंटरनेट और हो चाहता है कि हमारी communication एक secure form में हो तो secure form में communication करने के लिए जो sender होता है वो जो original message होता है उसको क्या कर देता है encrypt कर देता है encrypt करने के लिए हम क्या करते है एक key का use करते है ठीक है अब जो message था SARAH messenger receiver int पे पहुंसता है तो उस पर क्या होता कि user उस message को मतलब receiver उस message को को देखने के लिए कि आखिर ओ message क्या है तो उसको क्या करता है decrypt करता है अब वो decrypt करने के लिए भी हमें एक key की जरूरत पड़ती है अब जो encryption और decryption के लिए हमने दो key यूज की है अब दोनों की अगर same होती तो उसी को हम बोलते है symmetric encryption algorithm तो जो advanced encryption standard होता है इसके अंदर हम symmetric encryption algorithm का use करते है मतलब की encryption और decryption दोनों के लिए हम same key का use करेंगे उसके बाद अगर हम बात करें जो advanced encryption standard होता है ये क्या करता है कि encryption करता है और protection provide करता है किसी भी electronic data के मतलब जो computer data होते हैं उसको encrypt करने का काम और protect करने का काम करता है अब बात करें जो advanced encryption standard था कैसे आया तो इसका replacement, किसके replacement पे आया था, data encryption standard यानि DES algorithm को replace करके, AES algorithm को लाया गया था, और जो AES algorithm है, DES algorithm के अपेक्चा, क्या कि faster है, better है, ठीक है, इसलिए इसको लाया गया, क्योंकि उसके अंदर कुछ bugs थे, bugs का मतलब है कि brute force attack के खिलाब, वो पूरी तर से secure नहीं था, क्योंकि एक ऐस time आता है, जब आप क्या करते थे, उसके उपर attack हो जाता था, अब अगर हम बात करें, जो AES algorithm, उसमें क्या होता है, कि three blocks cipher होते हैं, जो क्या करते हैं, ciphers are used to provide encryption of data, मतलब data को encryption provide करने का काम करते हैं, अब हम बात कर लेते हैं, इसके basic history के बारे में, तो history के अगर हम बात करें जो AES algorithm था, इसको NIST द्वारा double up किया गया था, जो कि 1997 के अंदर इसको double up किया गया था, NIST क्या होता है, National Institute of Standard and Technology के इसका full form है, 1997 के अंदर इसको double up किया था, अब आगे हम बात करते हैं, तो इसको double up किया गया, किसके अपिक्चा मतलब DES algorithm थी, उसके जगह इसको replace करके, मतलब सबसे पहले क्या था, कि 1976 के करीब क्या हुआ था, हमारा data encryption standard algorithm को बनाया गया था, अब अच्छी तरह से work करती थी, उसके अंदर double data encryption standard आया, triple data encryption standard आया, तो इस सब सारी चीज़े अच्छे काम करता था, लेकिन उसमें पाया गया कि जो brute force attacks होते हैं, और कुछ cyber attacks थे, उसके, थ security provide करने का काम नहीं कर पा रहा था, तब हमें जरूरत पड़ी कि एक हम advanced algorithm को लेके आए, तब वहाँ पे हमने क्या किया, AES algorithm को हमने लाया, ठीक है, वहाँ पे AES algorithm आया, उसके बाद ये क्या किया, कि उसके अबेक्चा क्या किया, जो भी various attack होते थे, वो ज्यादा secure माना गया ठीक है, अब अगर हम बात करें, इसको publish करने की जो date थी, 26 November 2001 में क्या किया गया, AES algorithm को market के अंदर लेके आ गये थे, हम लोग, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें कि काम कैसे करता है, काम करने का इसका basic simple, एक parallel work करता है, मतलब वहाँ पे क्या होता है, 16 round होते थे, यहाँ पे यहन, round तक हमारा encryption data चलता रहता है, ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, इसके characteristic के बारे में, characteristic क्या होता है, कि जो AES है, उसके पास जो keys होते है, 3 length width, 128 और 192 और 256 bits का use किया जाता है, जो key, मतलब use किया जाता है, मतलब encryption और decryption के लिए, जो key का use किया जाता है, 128 bit का, 192 bit का और 256 bit का use किया जाता है, अब इसको हमने मानते है, कि यह flexible होता है, implementation के लिए, मतलब software और hardware दोनों के लिए, इसका implementation बहुत ही आसान है, उसके बाद अगर हम बात करें, तो यह high security हमको provide करता है, बहुत सारे attacks से, मतलब बहुत सारे attacks से, हमको बचने के लिए, एक high security को provide करने का क यहां पर क्या है, कि इसका कोई भी copyright नहीं है, इसलिए हम globally use कर सकते हैं, आगे अगर हम बात करें, तो इसमें 128 bit होता है, उसके लिए 10 round का process होता है, मतलब 120 bit operation perform करने के लिए 10 round का encryption चलता है, अब हम बात करतें इसके advantage और disadvantage के बारे में, कि आखिर AES algorithm के क्या advantage है, क्या disadvantage, तो पहला advantage है, कि it can be implemented on both hardware and software, इसका implementation hardware और software दोनों में implement हो जाता है, ठीक है, उसके बाद यह क्या करता है, high security provide करता है किसी भी users को, उसके बाद क्या करता है, कि एक open source solution है, for encryption के लिए, तो मतलब कह सकते है, कि एक तरह का बढ़िया, मतलब best, one of the best open source solution for encryption, उसके बाद अगर हम बात करें, तो एक तरह का robust algorithm में, मतलब एक बढ़िया, अच्छा algorithm में, जो कि data को encrypt करता है, और better security provide करने का काम करता है, अब बात करते है, इसके disadvantage की, तो disadvantage का क्या है, सबसे पहला disadvantage का है, कि इसको requirement होती है, many rounds up encryption, क्योंकि भाई, ज्यादा secure है, तो ज्यादा rounds up encryption करता है, ज्यादा round time लेता है, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें, तो इसका implementation, software implementation थोड़ा सा hard होता है, तो यह इसका disadvantage हो सकता है, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें, कि it needs much processing at the different stage, क्योंकि इसमें बहुत सारी stage होते है, तो हर एक stage पर क्या करता है, कि ज्यादा से ज्यादा processing time को एल ले करने का काम करता है, और कह रहा है कि, it is difficult to implement when performance has to be considered, जब हम consider करते है performance को, तो इसका implementation थोड़ा सा difficult हो जाता है, ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, इसके application के बारे में, कि आखिर इसका कहां कहां पे use करते हैं, तो अगर हम बात करें, advanced encryption standard की, तो widely used in many application, बहुत जगा पे इसका use किया जाता है, required, किसी भी data को secure करने के लिए, storage करने के लिए, टेकर data अगर हम transmission कर रहे हैं, वहाँ पे भी, या हम कोई communication कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी, तो कुछ common types की users को यहाँ पे हम देख लेते हैं, तो सबसे पहले अगर हम बात कर ले, wireless security होता है, database encryption है, secure communication है, उसके पहले अगर हम बात करें wireless security के, तो जो हमारा advanced encryption standard है, इसका use हम करते हैं, कि यह wireless network को security प्रोइड करें, सच्छा यह wifi networks हो गया, ensure करता है data confidentiality को, और prevent करता है unauthorized access को, मतलब अगर जो भी wifi से connected लोग है, ठीक है, उनके system से attack होने से, मतलब उनके system को protect करने का काम करता, कि कोई unauthorized access, उस wifi का access न करें, क्योंकि यह wifi के थुरू क्या होता है, कि कोई भी वन्दा आपके system के अंदर enter कर सकता है, तो उसको यह provide security, provide करने का काम करता है, उसके बाद database encryption, ठीक है, database encryption के अंदर क्या होता है, कि जो AES algorithm होता है, यह advanced encryption standard होता है, यह apply होता है, मतलब encrypt करता है, जितने भी sensitive data होते है, जो भी database के अंदर store होते है, ठीक है, उनको encrypt करता है, उसके बाद हमको provide करता है, जो भी हमारी personal information है, financial record है, इन सारी चीजों को, ठीक है, यह क्या करता है, unauthorized access से बचाने का काम करता है, उसके बाद आता है, secure communication, secure communication में AES algorithm advanced encryption standard का सबसे ज्यादा use किया जाता है, secure communication मत जब एक person किसी दूसरे person से via internet के through क्या कर रहा है, कि chat कर रहा है, या कह सकते है कि communicate कर रहा है, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा इसका use किया जाता है, जैसे email हो गया, instant messaging हो गया, wise या video calls हो गया, तो वहाँ पे क्या होता है, कि सबसे ज़्यादा security provide करने का काम करता है, AES algorithm, उसक सारी चीजों में क्या करता है, कि भी security provide करने का काम करता है, किसी भी unauthorized asset या loss, इन सारी चीजों, मतलब जो भी sensitive data होता है, उसको safe करने का काम करता है, अब बात आती है कि आगे, virtual private network में भी AES algorithm बहुत जादा helpful होता है, जैसे क्या होता है, VPN जिसको हम VPN बोलते है, virtual private network, अब हम क तो वहाँ पर क्या करता है, कि original IP address को hide करने का काम करता है, ताकि जिस end से हम उस data का access कर रहे है, वहाँ पर पता नहीं चलना चाहिए, कि हम आखे की server का use कर रहे है, ति इस चीज को भी hide यानि encrypt करने का काम करता है, उसके बात करता है, secure storage और password, ठीक है, आप password, तो क्या करता है कि AES, जो हमारा advanced encryption standard होता है, A encryption is commonly, ठीक है, जो भी storage password होते हैं, उनको secure करता है, क्योंकि अगर भाई कोई company है, company के अंदर login होंगे, login के साथ user ID password save होती है, तो उन सारे जो password save रखे हैं, उन password को भी protection provide करने का काम करता है, यानि उनको encrypt करके रखता है, ताकि कोई भी unauthorized access, आके उसका access न ले, ठीक है, उसके बाद file और disk encryption हो गया, तो इसके अंदर भी यह क्या करता है, जो भी files हो गया, folders हो गया, computer के अंदर, या external storage device हो गया, cloud storage हो गया, हम cloud के उपर भी data रखते हैं, इन सारी सारे file को, यानि जितनी भी sensitive data होते हैं, उनको क्या करता है, कि यह जब हम transmission करत to prevent unauthorized access, जब हम data को transfer करते हैं, one end to another end, तो वहाँ पर क्या करता है, कि यह unauthorized access से हमको बचाने का काम करता है, तो यह था इसका application, अब हम बात कर लेते हैं, difference between DES and AES algorithm के बारे में, यानि data encryption standard and the advanced encryption standard algorithm के बीच में, क्या major difference है, तो सबसे पहले, अगर हम बात करें basic के बारे में, तो जो data blocks होते हैं, वो split हो जाते हैं, दो पार्ट से, मतलब यहाँ पर क्या होता है, कि data encryption standard के अंदर, जो data block होते हैं, उसको हम दो पार्ट में divide कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, कि जो भी processing होती है, वो processing single matrix के अंदर होती है, AES के अंदर, मतलब यहाँ पर single matrix के अंद कर देते है अब गर हम बात करें जो हमारा DES इसको कब क्रिएट किया गया था तो इसको 1976 के अंदर क्रेट किया गया था और हमारा एड़ांस इंक्रिप्शन स्टेंडरड को 1990 के अंदर क्रिएट किया गया था और इसको वो launch कप किया गया, market के अंदर 2001 के अंदर लेके आया गया था, अब बात करें design, किसके दोरा design किया गया है, data encryption standard को, तो IBM दोरा इसको design किया गया है, और advanced encryption standard को किसके दोरा design किया गया है, तो दो scientists थे, पहले क्या थे, बिसेंट, रिजमेन थे, और दूसरे हमारे कौन थे, जोन, डेमेन थे, ठीक है, इन दोरा किया गया, advanced encryption standard को design किया गया, अब अगर हम बात करें, जो हमारा data encryption standard, इसके अंदर total 16 rounds होते है, और advanced encryption standard के अंदर 10 rounds होता है, for 128 bit algo के लिए, और 12 round होता है, 192 bits के लिए, और 14 round होता है, 256 bit algo के लिए, ठीक है, उसके बाद हम अगर आके बात करें, तो जो speed की अगर हम बात कर लें, तो जो data encryption standard होता है, इसकी speed slow होती है, compression किसके advanced encryption standard के, और इसकी speed क्या होती है, advanced encryption standard की, इसकी speed high होती है, compression इसके data encryption standard के, अब security की बात करें, तो जो हमारा data encryption standard होता है, एक क्या करता है, कि smaller की का use करता है इसलिए इसको कम secure माने जाते हैं और यहां पर क्या होता है कि इसमें large secret की का use किया जाता है इसलिए more secure होता है more secure की होता है क्योंकि इसमें number up encryption के rounds जो होते हैं वो ज्यादा चलते हैं और यहां पर कम होते हैं इसलिए इसको कम सिक्योर माना जाता है, की की size की अगर हम बात करें, तो जो AES है, इसके compare में अगर हम बात करें, तो जो DES की size है, वो lower होती है, और यहाँ पर उसकी size क्या होती है, की की larger देन होती है, इसकी अपेक्चा, ठीक है, plain text की बात करें, तो data encryption standard के अंदर plain text क्या होता है, 64 bit का होता है, लेकिन यहाँ पर plain text 128 bit, 192 bit and 256 bit का होता है, ठीक है, उसके बाद identify attacks की बात करें, की इसके अंदर कौन-कौन से attack हो सकते हैं, तो data encryption standard के अंदर linear crypto analysis attack हो सकता है, या कह सकते हैं, differential crypto analysis और brute force attacks हो सकते हैं, और इसके अंदर क्या होता है, कोई भी identify attack नहीं है, अभी there is no identify attack, इसके किया गया, infuser होता है, तो इसके बात अलग है, ठीक है block size की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर 128 bit का block size होता है, और यहाँ पर 64 bit का block size होता है, अब пог 얼마나 form के अगर हम बात करें, तो हहाँ लुट का use किया जाता है, जो बाति है गौन-कॉन-पर कहाए जाता है, data encryption standard का, और समझ में आया होगा कि advanced encryption standard क्या होता, इसकी history, क्या characteristics, क्या advantage, disadvantage and application और last में हमने discuss किया इसके data encryption standard और advanced encryption standard के बीच में क्या major difference थे. So friends, आज की वीडियो में बस इतना ही, अगर वीडियो पसंद आया हो तो like, comment और subscribe जरूर कीजेगा और हाँ, अगर अभी तक आपने इस PDF notes को download नहीं जिया है, तो description में लिंक है, आप वहाँ से जाके download कर सकते हैं. Thanks for watching the video. Thank you. Bye-bye guys.